ये दोस्तों आज हम लोग जिस फोन की Unboxing करने वाले वो हमारे पास है ओप्पो की तरफ से एक brand new phone Oppo Reno 8T जो इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुका है। एंड ओप्पो की डिमांड बहुत ही तगड़ी है भाई। इसी फोन का हम लोग Unboxing करने वाले हैं, क्या कुछ ओप्पो ने नया पैक किया, इसमें आपको Specification देखने को मिलता है, कैसे इसकी डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी हो जाए, सब इसी वीडियो में जानेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। जैसे कि आप बॉक्स जैसे आपको व्हाइट कलर का बॉक्स देखने को मिलता है, सामने आपको 8T 5G की ब्रांडिंग देखने को मिलती है एंड इसके पीछे कोई भी हाईलाइट फीचर देखने को नहीं मिलते। Eight GB RAM one twenty eight GB internal साथ ये फोन आता है। एंड अगर एमआरपी की बात की तो एमआरपी इसकी बहुत ज्यादा हाई, लेकिन चालीस जगह समथिंग इसकी एमआरपी है। मैं आपको वीडियो में एक्जैक्टली प्राइस बता दूंगा। चलिए फटाफट बॉक्स कर लेते ओपन एंड रखते हैं साइड में। एंड ये रखा है हमारा सेक्शन, इसके अंदर मिलते हैं कुछ ट्रांसपेरेंट बैक कवर एंड कुछ डॉक्यूमेंट्स पेपर देखने को मिलते हैं। इसको रखते हैं साइड में। एंड ये रखा है हमारा फोन अपने प्रोटेक्शन के साथ में। पहले लुक वाइज देखा जाए तो बहुत ही ग्रेट देखने में लग रहा है। एंड इसको रखते हैं साइड में। बॉक्स हमें मिलता है एक 18 वाट का चार्जर, साथ ही अगर मैं केबल की बात करूँ तो एक में टाइप सी केबल का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी खासी देखने को मिलती है। बॉक्स में कोई भी ईयरफोन देखने को नहीं मिलता, बस यही सब कंटेंट है। इन सबको रखते हैं साइड में, बढ़ते हैं फोन की First Look की तरफ। तो दोस्तों इसका डिजाइन बिल्ड क्वालिटी के पहले लुक में बात करें तो सनराइज जो गोल्ड कलर वो बहुत इंप्रेसिव, इसका जो मैट फिनिश बैक वो बहुत ही अच्छी खासी देखने को मिलता है। अगर मैं फ्रेम टाइप की बात करूँ उसमें आपको दोनों ही फ्रेम प्लास्टिक का देखने को मिलते हैं और फ्रंट में आपको कॉर्निंग ग्लास 5 प्रोटेक्शन वाला एक थ्री डी कर्व डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसकी डिजाइन बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। साथ ही जो बैक पैनल का डिजाइन किया वो बहुत अच्छी तरीके से डिजाइन काफी अच्छी तरीके से कलर चेंज करता है। पिंक एंड ब्लू जब जब इस पर लाइट पड़ती है तब तक ये कलर चेंज कर लेता है एंड बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा है। पर्सनली जो भाई डिजाइन बिल्ड क्वालिटी जो काम किया वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा। चलिए फटाफट फोन कर लेते हैं, पूरा इसके फुल Specification के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों इससे डिस्प्ले क्वालिटी के पहले लुक में बात करें तो डिस्प्ले क्वालिटी जो कर्व डिस्प्ले वो बहुत ही यूनिक है। बेजल्स क्वालिटी बहुत ही आपको छोटे बेजल्स देखने को मिलते हैं। डिस्प्ले साइज की बात करें सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस के आपको डिस्प्ले साइज सपोर्ट देखने को मिलती है, जिसमें आपको एक 1 बिलियन कलर सपोर्ट का ऑप्शन साथ एक एमोलेड स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसकी ब्राइटनेस बहुत ज्यादा ओवर है भाई। 950 निट्स का आपको पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलता है। आउटडोर इंडोर कंडीशन आपको ब्राइटनेस तो थोड़ी भी दिक्कत देखने को नहीं मिलती। रेजोल्यूशन टाइप की बात की तो 180 का आपको रेजोल्यूशन सपोर्ट देखने को मिलता है एंड 120 हर्ट्ज है, तो भाई स्मूथ डिस्प्ले है। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ज्यादा इसकी अच्छी है एंड बहुत ही अच्छी खासी आपको डिस्प्ले क्लियरिटी में देखने को मिलता है। जो बेजल्स है वो बहुत अच्छे खासे छोटे छोटे देखने को मिलते हैं एंड जब भी आप इसमें अमेजन के कंटेंट या नेटफ्लिक्स या यूट्यूब के कंटेंट एंजॉय करेंगे तो बहुत ज्यादा आपको प्रीमियम एक फीलिंग आने वाली है। दोस्तों जो डिस्प्ले क्वालिटी भी काम किया वो भी पर्सनली मुझे बहुत ही इंप्रेसिव लगा है। एंड बात करें प्रोसेसर, इसमें जो प्रोसेसर लगा है इसमें आपको स्नैपड्रैगन का 695 एक 5G processor लगा है, जो कि आपको एक 6 नैनोमीटर में ये प्रोसेसर आता है। ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है एंड जीपीयू की बात करें तो एड्रीनो 619 का सपोर्ट देखने को मिलता है। इवन यहाँ देखा जाए तो 695 एक ओल्ड प्रोसेसर है, अराउंड ये 18 से 19 के बीच के समथिंग का प्रोसेसर है, जिसमें आपको गेम अच्छी प्रोवाइड देखने को नहीं मिलेगी। बट अगर मैं रैम रेंज की बात करूँ तो eight G plus eight GB RAM का एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिलता है, one twenty eight GB internal है। साथ ही अगर मैं इसके हाईलाइट फीचर की गेमिंग की बात करूँ तो इसमें आपको बीजीएमआई 40 एफपीएस पे रिकॉर्डिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। गरेना फ्री फायर आपको एक स्मूथ पे एक्सट्रीम देखने को मिलेगा। बात जैसे कैमरा क्वालिटी, इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का डुअल ट्रिपल बात जैसे कैमरा को इसमें आपको 108 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, plus two megapixel and plus two megapixel का कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। फ्रंट में एक 32 मेगापिक्सल का कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है। चलिए फटाफट इसी फोन से कुछ फोटोज देखते हैं। एंड दोस्तों कैमरा क्वालिटी वाइज फोटो की बात करें तो बहुत अच्छी खासी आपको डिटेलिंग देखने को मिलती है। एंड जो कैमरा क्वालिटी वो तो अच्छा है, बट इसमें अगर जूमिंग टेस्ट की बात करें तो आपको सिक्स एक्स जूमिंग देखने को मिलता है, जिसकी भाई जूम करने में फोटो बहुत ही गंदी आती है, क्योंकि इसमें आपको ई एस I का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो भाई बहुत ही गंदी आती है। साथ में इस प्राइस में कम से कम ओ I S का सपोर्ट तो कम से कम होना चाहिए था, जिसकी कैमरा क्वालिटी काफी अच्छी तरीके से आप क्लिक कर पाते हैं। पोर्ट्रेट की बात की तो पोर्ट्रेट का बेहतर देखने को मिलता है, जो रेंज है, जो वाइड एंगल का रेंज है वो बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करता है। एंड अगर मोर की बात करें इसमें आपको एक सुपर माइक्रो का भी ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि आपको फोर्टी एस तक जूम कर पाएंगे, तो भाई बहुत ही डिटेलिंग आपको पिक्चर देखने को मिलेगी। नाइट शॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है। एंड अगर वीडियो रिकॉर्डिंग बात की जाए सेवन ट्वेंटी पे टेन एटी आपको सिर्फ थर्टी एफपीएस पे रिकॉर्डिंग देखने को मिलती है, क्योंकि भाई बस यही प्रॉब्लम है सिक्स नाइन्टी फाइव जी सपोर्ट ही नहीं कर पा रहा है फोर के एंड सिक्सटी एफपीएस को। बट देखा जाए इस प्राइस में आप थर्टी थाउजेंड समथिंग जा रहे हो तो भाई कम से कम रिकॉर्डिंग आपको सिक्सटी एफपीएस पे प्रोवाइड करनी चाहिए थी। फ्रंट कैमरे की बात करें थर्टी टू मेगापिक्सल जो फ्रंट कैमरा है वो तो बेहतर सेल्फी लेता ही है, एंड जो कैमरा ओप्पो का होता है वो तो बेहतर होता है सेल्फी के मामले में। पोर्ट्रेट शॉट भी इसके अच्छे देखने को मिलती है। एंड अगर नाइट की बात है तो लो लाइट कंडीशन में अच्छी फोटो ये कैप्चर करता है। फ्रंट रिकॉर्डिंग की बात की जाए तो भाई वही seven twenty by ten by thirty FPS की रिकॉर्डिंग सपोर्ट देखने को मिलती है। इवन यहाँ मैं बता दूं जो कैमरा क्वालिटी पे काम किया वो तो बेहतर देखने को मिलता है, बट अगर जूमिंग के मामले में हो या फिर अगर डिटेलिंग के मामले में हो तो थोड़ा सा कैमरा पीछे हो जाता है। अगर नेटवर्क कनेक्टिविटी बात में डुअल सिम फाइव से वाईफाई टू का फाइव दोनों ही सपोर्ट देखने को मिलते हैं एंड ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। एंड अगर बैटरी क्वालिटी की बात की तो अड़तालीस सौ एमएच की आपको बैटरी सपोर्ट देखने को मिलती है। यहाँ सबसे खास बात ये भाई बॉक्स के अंदर आपको एटी what का चार्जर सपोर्ट देखने को मिलता है, बट फोन सपोर्ट करता है सिक्सटी सेवन what का, तो भाई इनका अलग ही लफड़ा चल रहा है। अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें, डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन देखने को मिलता है एंड फेस लॉक का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। नोटिफिकेशन कस्टमाइज का भी ऑप्शन देखने को मिलता है जो अपने हिसाब से कस्टमाइज करते हैं। होम स्टॉक सब बेटर देखने को मिलता है। इवन यहाँ देखा जाए तो कुल एक्सपीरियंस देखा जाए इस फोन को बाय करना चाहिए नहीं बाय करना चाहिए, बट अगर परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो फोन बहुत ज्यादा पीछे छूट जाता है। सिक्स नाइन्टी फाइव भाई तीन साल चार साल पुराना प्रोसेसर अब उठा के दे दे रहे हैं, पता नहीं क्या ये सस्ते नशे की है। तो भाई सिक्स नाइन्टी फाइव एक ओल्ड प्रोसेसर है जो गेमर्स के लिए नहीं बना है। गेमर्स के लिए फोन भाई दूरों से दूर रखी हो भाई, और अगर नॉर्मल फोटो खींचना है और कर्व डिस्प्ले का मजा लेना तो इस फोन को तुम बाय कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।